Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे हिंदुस्तान फूड कंपनी के बारे में। तो ये एक छोटा सा कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। तो इस कंपनी में हमें क्या करना चाहिए, काफ़ी सारे फ्रेंड्स पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, आप आखिरी तक जरूर बने रहिए। तो ज़रूर मैं इसमें बताने की कोशिश करूँगा ये स्टॉक में हम बने रह सकते हैं या तो फिर हमें लॉस बुक कर लेना चाहिए। ठीक है, आप आखिर तक ज़रूर बने रहिए, या तो फिर अपॉर्चुनिटी बन रहा है। अभी देखिए, एक छोटा सा कंपनी है, 3900 करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है। इसका अगर हम प्रोडक्ट देखेंगे तो यहाँ पे फूड एंड बिवरेज है और होम केयर है, ब्यूटी एंड पर्सनल केयर है, हेल्थ एंड वेलनेस है, यहाँ पे फूड वेयर में भी है। इसका पूरा सेगमेंट है, अलग अलग सेगमेंट है। यहाँ पे अगर हम जाके देखते हैं, यहाँ पे देखिए हर्ष पपीज़ के ब्रांड है इनका, आर ओ है, यहाँ पे रिन्स है, सर्फ एक्सेल है, यहाँ पे व्हील्स है, यहाँ पे काफ़ी सारा प्रोडक्ट ये बनाते हैं। कंफर्ट है, यहाँ पे डेटॉल हुआ, मोर्टिन हुआ, यहाँ पे ताजमहल है, यहाँ पे ये सब प्रोडक्ट यहाँ पे बनता है। सनसिल्क हुआ, यहाँ पे संतूर हुआ, क्लिनिक प्लस, काफ़ी सारा प्रोडक्ट है, नॉर हुआ, रीन, सर्फ एक्सेल। तो ये जो है ये हिंदुस्तान यूनिलीवर का भी काम करते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारा कंपनी का काम करते हैं, बाटा के लिए भी काम करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम जाके कंपनी का शुरुआत देखते हैं, कंपनी का एक बार हिस्ट्री देख लेते हैं। Hindustan food was established in 1988, 1988 को कंपनी ने स्टार्ट हुआ था। पहले जॉइंट वेंचर के साथ में स्टार्ट हुआ था ग्लैक्सो इंडिया कंपनी के साथ में। उसके बाद में अगर देखा जाए कंपनी एफएमसीजी और यहाँ पे फूड इंडस्ट्री, पर्सनल केयर, ये सब इंडस्ट्री में काम करता है, शू इंडस्ट्री का भी काम करता है। तो इस हिसाब से कंपनी का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी काफ़ी सारा एक्विजिशन भी कर रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहले अगर देखेंगे तो यहाँ पे 2007 को 17 को जम्मू में एक्विजिशन हुआ था, ये उसके बाद में पौंडीचेरी में एक्विजिशन हुआ था, उसके बाद में हैदराबाद में हुआ, उसके बाद में मुंबई में हुआ, कोयम्बतूर में भी एक प्रोजेक्ट है, यहाँ पे हैदराबाद का भी एक्विजिशन हुआ 2019 में। यहाँ पे कंपनी बहुत सारा एक्विजिशन कर रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन भी कर रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे मैसूर में भी एक्विजिशन हुआ है। यहाँ पे 2020 का भी अगर बात करेंगे, यहाँ पे हाइजेनिक प्रोडक्ट भी काफ़ी सारा इशू किए हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे, यहाँ पे मर्जर भी हुआ है, मेल्ट बीवरेज प्लांट हुए थे, यहाँ पे हिंदुस्तान फूड के साथ में यहाँ पे मर्जर भी हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे काफ़ी सारा प्रोडक्ट भी उन्होंने निकाला है कोविड के टाइम पे। अगर इस कंपनी का एक बार हम डिटेल एनालिसिस करते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, कंपनी एक 3900 करोड़ का कंपनी है, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है। इसका आरओसी अगर देखते हैं, यहाँ पे 17 का आरओसी है। तो डेट का परसेंटेज जब देखते हैं, 1 परसेंटेज का डेट है, मतलब बहुत ज़्यादा डेट है। कंपनी जितना रिजर्व उनके पास में है पूरा को पूरा उतना भी लोन पे भी है। अगर इसी हिसाब से अगर जाके हम देख लेते हैं, एक बार ऑल टाइम हाई देखते हैं, यहाँ पे 2580 का ऑल टाइम हाई है। अगर करंट प्राइस देखते हैं 1866 से, कंपनी का प्रमोटर प्लेस तो जीरो है। और कंपनी का अगर हम हाई मतलब टू वीक लो देखेंगे 860 के पास में है, ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे 2580 के पास में है, ठीक है। अगर इसी हिसाब से अगर हम एक बार इनका रिजल्ट भी देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, सितंबर का क्वार्टर में अगर हम रिजल्ट देखते हैं 318 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ था। अभी का सितंबर में अगर देखते हैं 466 करोड़ का सेल्स हुआ है। सेल्स में तो अच्छा सा ग्रोथ नज़र आ रहा है, ठीक है। अगर हम देखेंगे तो सेल्स में तो अच्छा सा ग्रोथ नज़र आ रहा है ईयर ऑन ईयर। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हैं इतना ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि 457 था, अभी 466 है, तो इतना ज़्यादा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अगर इसी हिसाब से हम देखते हैं, अगर प्रॉफिट भी देख लेते हैं तो प्रॉफिट में लास्ट सितंबर में 8 करोड़ का प्रॉफिट था। अभी का सितंबर में अगर देखते हैं यहाँ पे 12 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में तो अच्छा सा 50% का जंप हुआ है। अगर इसी हिसाब से हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर एक बार देख लेते हैं तो यहाँ पे 11 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था, अभी ओनली 16 करोड़ का प्रॉफिट है। थोड़ा सा यहाँ पे ग्रोथ दिखाया है 10% का। अगर इसी हिसाब से अगर हम देख लेते हैं लास्ट चार क्वार्टर का, लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम देखते हैं यहाँ पे सेल्स 1789 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है। सेल्स में तो अच्छा सा नज़र आ रहा है। अगर लास्ट चार क्वार्टर का प्रॉफिट भी देखते हैं यहाँ पे 46 करोड़ का प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट भी ठीक है क्वार्टर मतलब अगर साल का अगर हिसाब से देखा जाए तो। कंपनी में अगर हम देखेंगे पाँच साल का डाटा, यहाँ पे देखिए कंपनी यहाँ पे 2010 से लेके 2018 तक कंपनी में प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पा रहा था, एक्सपेंशन चल रहा था, ये सारे प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पा रहा था। लेकिन जब देखेंगे 2018 से लेके यहाँ पे 6 करोड़ का प्रॉफिट आया, उसके बाद में 12 करोड़ का प्रॉफिट आया, उसके बाद में 23 करोड़ का प्रॉफिट आया, उसके बाद में 36 करोड़ का प्रॉफिट आया, उसके बाद में यहाँ पे 46 करोड़ का प्रॉफिट आया। ये स्टॉक में मैंने काफ़ी दिन पहले से भी पोजीशन बना के रखा हुआ है। मैं आपको बताता हूँ कौन सा मेरा एक लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है। यहाँ पे मैंने 350 का लेवल से बाइंग करके ये स्टॉक में पोजीशन बना के भी बैठा हुआ हूँ, ठीक है ना। एक multibagger स्टॉक है। अगर देखेंगे इस स्टॉक का, देखिए अगर फाइव इयर्स का रिटर्न हम देखते हैं, इतना बड़ा सा अभी फॉल होने के बावजूद भी 77% का रिटर्न दिया है सी ए जी आर रिटर्न। अगर कंपनी का अगर हम बाकी सब पैरामीटर देखते हैं, ऐसा तो नहीं कि कंपनी ओनली ऐसे ही भागे जा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी का देखिए यहाँ पे कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ अगर देखते हैं 10 साल में 93% का सी ए जी आर ग्रोथ दिया है प्रॉफिट में। अगर हम सेल्स की ग्रोथ देखते हैं यहाँ पे 10 इयर्स में 80% का सी ए जी आर ग्रोथ दिया है सेल्स में, तो कंपनी बढ़िया सा परफॉर्मेंस दे रहा है। अगर इसी हिसाब से हम अगर रिजर्व देख लेते हैं, रिजर्व में देखिए बढ़िया सा ग्रोइंग हो रहा है। यहाँ पे 19 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व था, उसके बाद में 24 करोड़ का रिजर्व हुआ, उसके बाद में डायरेक्टली डबल हुआ यहाँ पे 46 करोड़, उसके बाद में देखिए रिजर्व में डायरेक्टली 4 टाइम्स इंप्रूवमेंट हुआ है, ठीक है, 166 करोड़। उसके बाद में देखिए 202 करोड़, जहाँ पे कोरोना का स्थिति था, उसके बाद में भी टू, 202 करोड़। उसके बाद में अगर देखेंगे सितंबर में 226 करोड़, ठीक है, रिजर्व में तो बढ़िया से इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है, लेकिन कंपनी में बोरोइंग भी बढ़ते जा रहा है। उसका रीजन एक्विजिशन कंपनी बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन चल रहा है, एक्विजिशन पे चल रहा है, तो इसीलिए वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी अपने आप को ग्रोथ करा रहा है, ठीक है ना।
कंपनी का काफ़ी सारा प्लांट वगैरह भी अलग अलग सिचुएशन पे मर्जर हो रहा है, एक्विजिशन चल रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे यहाँ पे बोरोइंग है, तो बोरोइंग का कोई इतना ज़्यादा मसला नहीं है यहाँ पे। अगर हम देखते हैं प्रमोटर का होल्डिंग, देखिए प्रमोटर का होल्डिंग पहले 61.82 परसेंटेज था, अभी देखिए 62.62 परसेंटेज का हो चुका है। तो प्रमोटर ने अपना स्टेक भी थोड़ा सा इंक्रीज कर रहा है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। तो अगर यहाँ पे एफआई का डाटा देखते हैं, पहले एफआई ने यहाँ पे टेन परसेंटेज का स्टेक स्टेक रखा हुआ था, उसके बाद में कोरोना के टाइम पे यहाँ पे सेल करके अभी 6.57 परसेंटेज अभी एफआई के पास में है। लेकिन उसके बाद में अगर हम यहाँ पे डीआई के पास में देखेंगे 6.94 परसेंटेज का भी स्टेक है डीआई के पास में। पब्लिक के पास में अगर देखते हैं यहाँ पे 23 परसेंटेज है, उसमें से ये सब निकल जाएंगे तो यहाँ पे फोर टू सिक्स, तो यहाँ पे टेन परसेंट निकल जाएंगे तो पब्लिक के पास में ओनली तो थर्टीन परसेंटेज पब्लिक के पास में। कंपनी के अगर हम इसी हिसाब से एक बार चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं, होल्डिंग पैटर्न तो जो दिख रहा है यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और प्रॉफिट लॉस भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ही क्वार्टर में अगर देखते हैं थोड़ा सा इतना ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट नहीं हो पाया है। देखिए अभी अगर आरएसआई का हम बात करते हैं, आरएसआई अभी फोर्टी का लेवल पे है, ठीक है। इसका जो आरएसआई है अगर पुराना एक साल का भी हम डाटा देखेंगे तो स्टॉक ने यहाँ पे फोर्टी का लेवल कभी भी टच नहीं किया। अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पे एक बार आया था जो कि जुलाई के मंथ्स में, उसके बाद में अभी भी वही सेम लेवल पे आरएसआई चल रहा है, ठीक है ना। तो अभी अगर हम देखते हैं चार्ट पैटर्न में जाके यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज को अगर हम देखेंगे कोरोना के बाद में कभी भी 200 डे मूविंग एवरेज को टच नहीं किया। यहाँ पे 100 डे के मूविंग एवरेज पे भी सपोर्ट नहीं ले रहा था। तो उसके बाद में स्टॉक में जब भारी गिरावट आया तो उसके बाद में यहाँ पे 2500 का लेवल से आके 100 डे का मूविंग एवरेज को तोड़ के अभी 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। फ्रेंड्स ये जो रेड कलर है ये आपका 100 डे का मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज है। अगर ये हाँ ये देखेंगे ब्लैक कलर जो है 200 डे का मूविंग एवरेज है। अगर आपको पता नहीं कि कैसे मूविंग एवरेज सेट करते हैं फ्रेंड्स, आप ज़रूर इस चैनल पे विजिट कीजिए, तो यहाँ से आपको डिस्क्रिप्शन में मूविंग एवरेज हम कैसे सेट करते हैं आपको ज़रूर वो वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख सीख सकते हैं। नहीं तो मैं आई बटन में उसका लिंक भी दे देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे स्टॉक में कितना बड़ा सा एक यहाँ पे फॉल हुआ है। स्टॉक अभी भी twenty seven percentage twenty eight percentage का गिरावट पे अभी स्टॉक चल रहा है। अभी अगर देखेंगे तो मार्च से लेके फरवरी से फरवरी से लेके अभी तक का स्टॉक उसी कंसोलिडेशन जोन में हो जोन में घूम रहा है, जो कि नाइन मंथ्स हो चुका है। लेकिन फ्रेंड्स ये ज़्यादा दिन ये जो कंसोलिडेशन ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है, ठीक है ना। जिस हिसाब से पैटर्न डेवलप हो रहा है किसी भी वक्त एक बढ़िया सा मूवमेंट आ सकता है और स्टॉक को भगा के ऊपर लेके पक्का जाएंगे ऑपरेटर, ठीक है ना। पक्का ये बढ़िया सा स्टॉक, ऐसा नहीं कि स्टॉक में प्रॉब्लम है, बिल्कुल नहीं है, multibagger शेयर है, तो ऐसा कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए पैटर्न पैटर्न जो डेवलप हो रहा है मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लेफ्ट शोल्डर है।
तो यहाँ पे हेड बन रहा है, उसके बाद में यहाँ पे राइट शोल्डर बनेगा, उसके बाद में स्टॉक में इतना भारी तेज़ी आएगा कि यहाँ पे ये जो स्टॉक है एक बढ़िया सा लेवल तक जा सकता है, ठीक है। वो कहाँ तक जाएगा ज़रा सा हम उसको एनालाइज करेंगे कौन सा लेवल तक स्टॉक जा सकता है। जितना डीप लिया है फ्रेंड्स, जितना बड़ा डीप लिया है स्टॉक ने यहाँ पे, वहाँ से उतना लेवल तक ज़रूर जाएगा, ठीक है। अगर आप देखेंगे इस लेवल पे, इस लेवल से लेके इस लेवल तक ज़रूर जा सकता है, जो कि 3150 का लेवल तक ज़रूर ये स्टॉक जा सकता है। अगर आप एक साल तक ये स्टॉक को होल्ड करते हैं आपको बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं आपका खुद का एनालिसिस पे कीजिए, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है, जहाँ पे गेन ज़्यादा है वहाँ पे रिस्क भी ज़्यादा है, ये आपको ज़रूर मानना पड़ेगा। अगर एक साल में आपको 68% का गेन मिलता है, ऐसा भी हो सकता है स्टॉक 3-4 मंथ्स बिल्कुल चलेगा भी नहीं, ऐसा ही कंसोलिडेशन में होता रहेगा, यहाँ तक जाएगा, उसके बाद में फिर से नीचे आएगा, फिर और एक अप बनाएगा, फिर जाएगा, तो इसलिए थोड़ा टाइम भी लगेगा। ऐसा नहीं कि इमीडिएटली आपको पोजीशन बना लिए तो आपका स्टॉक भागना चालू हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्मॉल कैप स्टॉक है, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करके चलिए। अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में भी ऐड करना चाहते हैं तो करके चल सकते हैं। Multibagger स्टॉक है, ये आपको आने वाले टाइम पे ये 10,000 या 20,000 का लेवल भी दिखा सकता है, ठीक है, अगर स्प्लिट और बोनस इशू नहीं हुआ तो, ठीक है। अच्छा सा स्टॉक है, पोजीशन बना के चलिए। अगर swing trade के लिए लेना चाहते हैं अभी लेके चल सकते हैं। आपका टारगेट रख लीजिए 3150 तक, जो कि एक साल में ये टारगेट आपका अचीव हो सकता है। लेकिन अगर आप swing trade के लिए छोटा टारगेट के लिए आप अगर देख रहे हैं तो ये टारगेट आपको बहुत ईजिली अचीव हो सकता है। यहाँ पे देखिए कितना बार रेजिस्टेंस लिया है स्टॉक ने। यहाँ पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस लिया है, उसके बाद में स्टॉक फिर से यहाँ पे एक बार आएगा, तो यहीं पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, ठीक है। अगर हम देखते हैं वहाँ तक अगर देखते हैं तो कितना परसेंटेज का आपको गेन मिलता है, एक बार देख लेते हैं। यहाँ से अगर आप पोजीशन बनाते हैं, अगर ये लेवल तक आप अगर होल्ड करके चलते हैं स्टॉक में, आपको एक 33% का गेन मिल सकता है, जो कि 2480 का लेवल पे अगर आप प्रॉफिट बुकिंग करके चलते हैं तो आपको 33% का गेन मिल जाएगा। ये ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा, ये आपको 3 टू 6 मंथ्स में ज़रूर अचीव हो सकता है। मुझे तो ऐसा लगता है 3 मंथ्स में भी अचीव हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा स्टडी कर लीजिए, स्टडी करके ज़रूर इसमें पोजीशन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सच कुछ इतना बड़ा इशू नहीं है स्टॉक में। मैंने काफ़ी दिन पहले से ये स्टॉक में पोजीशन बनाया हुआ है। अगर देखेंगे ना, कोरोना से पहले मैंने पोजीशन बनाया था, जहाँ पे इस लेवल पे कहीं पे एक पोजीशन बनाया था मैंने ये स्टॉक में, लेवल पे कहीं पे एक, यहाँ पे भी नहीं है, मुझे लगता है इस लेवल पे पोजीशन बनाया था, कुछ 400 कुछ था, यहाँ पे 400 का कुछ लेवल था, इस लेवल पे मैंने पोजीशन बनाया हुआ था 2019 में। तो अभी भी वो स्टॉक अभी भी मेरा पोर्टफोलियो में है, अगर देखेंगे एक बढ़िया सा रिटर्न दे रहा है, ठीक है। लेकिन इसको भी मैंने swing trade का पोर्टफोलियो में भी ये स्टॉक को लेके भी चला हूँ, ठीक है ना। अगर उस लेवल से अगर हम देखते हैं उस लेवल से अगर हम देखते हैं तो स्टॉक में देखिए मैं कितना कितना परसेंटेज प्रॉफिट में अभी भी बैठा हूँ। देखिए थ्री हंड्रेड परसेंटेज का प्रॉफिट में अभी भी बैठा हूँ, जो कि टू इयर्स में। ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा स्टॉक में आप बने रहिए तो बढ़िया सा गेन आपको मिलेगा और आप लाइफ टाइम के लिए भी ये स्टॉक को लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन इन्वेस्टमेंट छोटा रखिए क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है, जहाँ पे थोड़ा सा भारी गिरावट होता है ना उस टाइम पे आप नहीं तो फिर आप थोड़ा डर जाएंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसलिए थोड़ा सा पोर्टफोलियो में इसमें वन परसेंट टू परसेंटेज का इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, ठीक है। तो अगर बड़ा इन्वेस्टमेंट करना है, काफ़ी सारा स्टॉक है, हमने आपको बताया हुआ है, अपना चैनल पे ज़रूर विजिट कर लीजिए। जो भी ब्लू चिप स्टॉक है जहाँ पे मतलब आपको डर भी नहीं है, आप बड़ा इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं वो सारे स्टॉक में लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में। अगर आपको swing trade लेना है तो swing trade ले लीजिए। आपको swing trade के लिए हम दो कैटेगरी का वीडियो भी बना के बताते हैं, जहाँ पे आपको रिस्क भी नहीं रहेगा तो वहाँ पे ट्वेंटी थर्टी परसेंट ईजिली मिल जाएगा, थर्टी परसेंट तो ईजिली आपको साल में मिल जाएगा। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट भी साल में मिल सकता है, जो कि स्मॉल कैप पोजीशन में अगर बना के चलते हैं तो। लेकिन स्मॉल कैप में ऐसा भी हो सकता है हमने बाई करने के बाद में दस परसेंट बीस परसेंट नीचे भी आ सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि तो जहाँ से हमने बाई किया वो स्टॉक वहीं से चालू हो जाएगा, स्टार्ट करना चालू हो जाएगा, जो कि ऊपर जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम भी अभी लॉस में काफ़ी सारा स्टॉक में बैठे हुए हैं, काफ़ी सारा स्टॉक में प्रॉफिट में भी बैठे हुए हैं, ठीक है। तो अपना रिस्क के हिसाब से पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए फ्रेंड्स। तो Stock Market में आपको गेन लेने से कोई नहीं बचा सकता, आप खुद का एनालिसिस जरूर करना है और खुद का एनालिसिस के बेस पे ट्रेड लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स अगर आप इस स्टॉक में कहीं अपर लेवल में फंसे हुए हैं, आप बिल्कुल होल्ड करके चल सकते हैं। Multibagger स्टॉक है, लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए भी इसको कंसिडर कर सकते हैं और swing trade के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।